मैं आपके सामने एक बहुती अद्बूद केस रख रहा हूं हमारे पिता तुल्ली है और एक ऐसी बीमारी से पीडित थे कहने में तो आशान लगती है पाइल्स लेकिन इनी की जुबानी सुनते हैं कितनी तकलीव है थी फिर बताता हूं क्या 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 मैडिशन दी दादा आ मैं लक्षमी नारांचेन अपने उपनाम के आगे बिश्धर लिखता हूं मैं कभी हूं और मेरी कभीताएं यूटूब पर बहुत चलती हैं लागों लोग पसंद करते हैं मेरे को बवसीर की शिकायत करीब तीस साल पहले थी और मैंने दो बार अप्रेशन कराया दो बार अ यलोपेथिक दमाई जो हैं वो चंद समय के लिए फायदा कर देती हैं लेकिन शरीर को खोक्ला कर देती हैं मैं आयोपेजिक के प्रतीम बहुत आस्वस्ट रहता हूं बहुत करता हूं आयोपेजिक में मुझे बहुत बिश्वास है ने पैइस की सिकायत दुबारा चालू साल है और मैं मांसिक रूप से बहुत घबरा गया था आयल चोहन ने मुझसे बोला दादा मैं आपके बेटे की तरह हूं आप घबरा उमर इन्होंने मुझे दो सीरब दिये कुछ पाउडर दिये और वो सीरब खाने के बाद क्योंकि मेरा केज जो था वो काफी बिगड़ गय बहुत घुलिटिंग को रही कि मैं सतत्ता साल की उमर में भी बोल्ड था गरा नहीं यद्यपी इन्होंने मुझे एक खून बंद करने की दबा दि मैं उसका नाब हूद्धी नाइनद सीसिती पीची नाइन पीची नाइन और एक गैस्टोसंजीव नीगी वो प्रवाद को और आयलोवेदिक कंपनी के प्रती लोगों को मैं अस्वस्त करता रहता हूं कि अलोवेदिक को छोड़ो आयलोवेदिक अपनाओ और अब मैं स्कूल रूट से स्वस्त हूं धन्यवाद थैंक यू नमस्कार